गुरुवार की सुबह भववा के सुवरा नदी पूल के पास इस्थित काली मंदर परिसर से एक व्यक्ति का शौ बरामत किया गया जिसके बाद ख्षेतर में संसानी थैल गई इसके बाद अस्थानी लोगों द्वारा पुलिस को सूचना दी गई सूचना के बाद भववा पुलिस ने काली माता मंदर पहुचकर शौ को कबजे में लेकर मामले की जांच में जुट गई और शौ की सिनक्त किया जाने लगा शौकी पाचान भववा थानक्षतर के नौवा जोटी गाउनिवासी स्वर्गिय रादेश याम हलवाई के पोत्र बनारसी साह के रुप में किया गया वही मौके पर पहुचकर कुडासन पंचात के पुरू मुकिया भानू प्रताप सिंह ने बताया कि पहले से यह मानसी के विक्षिप्त व्यक्ति था जो इधर उधर घूम कर मंगता खाता था वही कल राद काली माता मंदिर के परिसर में सो गया जहां देर राद हाल का पाने वाले ठंट के चपेट में अने कारण इसकी मौत हो गई है इसके बाद भगवा पुलिस के द्वारा इसकी सूचना परिजनों को दे दी गई यह सूनते ही परिजनों में रोना धोना शुरू हो गया सूचना पाकर मृतक के परिजन मंदिर तक पहुंचे इसके बाद आगे की प्रफलिया पुलिस द्वारा किया गया शौक का पश्ट माटम करा कर पुलिस मामले की जांच में जूटी हुई है यह हमारे पंचायद के नौवा जौटी गांगा रहने वाला है बनार्सी साह हलुआई जाती का है इनके पिता का नाव राधे साम हलुआई है यह कुछ मैंड का डिश्टर बहते थे इस तरह घुमते फिकते थे और यह ठंडक से इनकी मिर्तु हो गई इस मंदिर में है यह कैसे दुखेना मिला यह हमको तो मिला थाना से उस आसन ज्वारा सुचिना मिला यह कि आपके पंचायद का यह है ऐसी मंदिर में कहीं समांग खा कर रहता था था इस इनका नाम क्या था चाहाई पिता कर अधे समय नौवा जोटी हमारा भानु परताफ से पूर मुख् पुरासन पंचाइद के नागा पास्वान मुखिया पुरासन पंचाइद के नवा जोती के पाचान हो गया है मंदिर परिशर में अंदर है काली मंदिर काली मंदिर जाना में करता है है हमारा बले राम जादा उसाहा होनी बागुआ थाना दें